इस्राइल गाजा जंग में अमेरिका और बिटे जहां इस्राइल के समर्थन में हैं वहीं यमन के हूती विद्रोही गाजा और हमास का समर्थन कर रहे हैं यही वज़ा है कि हूती विद्रोही अपने नियंत्रन वाले इलाके से निकलने वाले व्यापारिक जहाजों को निशाना बना रहे हैं। इदार अमेरिका सहित उसके अन्य सायोगी देश चाहते हैं कि व्यापारिक जहार्जों का सुरक्षित आवागमन सुनिशित किया जा सके इसको लेकर अमेरिका बिटेन मिलकर यमन के हूती विद्रोहियों पर हमले कर रहे है अमेरिका के राष्टपती जो बाइडन और बिटेन के प्रधान मंतरी रिशी सुनक ने इस बात की पुष्टी भी की है कि उनकी सेना ने यमन के सरशस्त्र बलो यानी हूती विद्रोहियों के खलाफ हवाई हमले किये है विबिन मेडिया रिपोर्ट्स में कई अमेरिकी अधिकारियों के हवाले से ये भी दावा किया गया कि यमन के एक बड़े क्षित्र में राडार सिस्टम, ड्रोन, क्रूज और बलेस्टिक मिसाइलों के स्टोरिज वाले ठिकानों और लाउंच साइट्स को निशाना बनाया गया यमन में किये गए हमलों पर बाइडिन ने कहा कि ये टार्गेटिट हमले साफ संदेश हैं कि अमेरिका और हमारे अन्य साज़ेदार अपने कर्वियों पर हमले बरदाश नहीं करेंगे और सबसे महत्वपूर्ड व्यापारिक मारगों में से एक लाल सागर से होने वाली आवाजाही को खत्रे में नहीं डालने देंगे बाइडन ने भी कहा कि यमन में हमले के लिए इतियास में पहली बार जहाज रोधी बैलेस्टिक मिसाईलों का इस्तेमाल किया गया अमेरिका और बिटिश हमलों के तुरंत बाद यमन की सना सरकार में उपविदेश मंतरी हुसैन अल-अजी ने चेताउनी दी कि अमेरिका और बिटिश को अपनी इस भयानक आकरा मक्ता के लिए भारी कीमत चुकाने और कंभीर परड़नाम भुगतने के लिए तैयार रहना चाहिए अनसार अल्ला राल्तिक बिरो के सदस्य मुहम्मद अल्ग बुखैती ने अमेरिका और बिटिश दोरा 2004 और 2015 में यमन के खिलाफ हमलों का जिक्र करते हुए कहा कि उन्हें जल्द ही एहसास होगा कि यमन पर प्रत्यक्ष आकरा मक्ता उनके इतिहास की सबसे बड़ी मुखता थी आपको बता दे कि यमन पर किये गए अमेरिकी हमले को लेकर अमेरिका के भीतरी विरोध के स्वर उठ रहे हैं दूसी तरफ सौधी अरब ने भी यमन पर हुए हवाई हमलों पर चिंता व्रेक्ट की है इधर युक्रेन के साथ युद कर रहे रूस ने भी यमन पर हुए हमलों को लेकर 12 जन्वरी को स्युक्तराश्य सुरक्षा परशद यानी UNSC की आपात कालिन बैठक का अनुरोध किया है झाल झाल झाल